हाय गाइस तो आज हम बनाएँगे मुश्किल से 10 मिनट में ज़बरदस्त सूजी और बेसन का हलवा। ये बहुत ही रसीला और एकदम मुँह में घुल जाने वाला हलवा बनेगा। आप बहुत ही जल्दी से और बहुत ही आसानी से इसे बना लेंगे और ये इतना tasty बनेगा कि आप इसे खाते रह जाएँगे। इसके लिए हम क्या करेंगे, एक पैन में घी गरम करेंगे। यहाँ पे मैंने दो स्पून घी डाला है और अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़े ड्राई फ्रूट लेंगे। मैंने यहाँ पे काजू, बादाम और किशमिश लिया और इन ड्राई फ्रूट को हम क्या करेंगे, ड्राई रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने इनको अच्छे से यहाँ पर ड्राई रोस्ट किया है। आप एकदम अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेना और इन सबको मैंने एक साइड में एक बाउल में निकाल के रख लिया है क्योंकि इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। फिर मैंने क्या किया, उसी घी में मैंने क्या किया एक कप सूजी डाली है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करेंगे सूजी को। जब आप देखेंगे कि जब हम सूजी को एक बार डालते हैं तो ये क्या करती है, सारा घी सोख लेती है। ये सारा घी इसने अब्जॉर्ब कर लिया, आप देख सकते हो। लेकिन जैसे जैसे ये रोस्ट होती है, जैसे जैसे ये भुनी जाएगी, पकने लगेगी, तब ये क्या करती है धीरे धीरे घी छोड़ने लगती है। तो इस स्टेज पर हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा बेसन डाल लेंगे। यहाँ पर देखो ये धीरे धीरे पकने लगी है और थोड़ी थोड़ी लिक्विड ही होने लगी है। अब एकदम लिक्विड ही होने लगी है, थोड़ा सा घी छोड़ने लगी है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने यहाँ पर दो चम्मच के आसपास थोड़ा बेसन डाल लिया। अब बेसन डाल के हम बेसन डाला है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो बेसन डाल के अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये अच्छे से मिक्स करने के बाद हम दोनों इनको रोस्ट करेंगे, सूजी और बेसन को मिक्स करके अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और इन्हें तब तक भूनेंगे जब तक कि इनका कलर चेंज ना होए। अगर अगर हम इनको कच्चा रह जाएगा तो हलवा हमारा tasty नहीं बनेगा, इसलिए हमें इनको एकदम अच्छे से भूनना होगा ताकि ये हमारा अच्छा सा टेस्ट दे, क्योंकि भुने हुए जो हलवे का टेस्ट होता है वो एकदम ही अलग टेस्ट होता है, एकदम नेक्स्ट लेवल का टेस्ट होता है। और जब ये पक जाता है तो इसकी जो हमारी खुशबू है वो पूरे घर में महकने लगती है। आप बना के देखना, जब ये पक जाएगा तो इसकी खुशबू से पूरा घर महकेगा। तो अब हमारा इस हलवे का कलर चेंज हो गया है। तो इस स्टेज पर मैंने क्या कर रखा था, एक पैन में दो कप पानी मैंने बॉईल करके रखा हुआ था, गर्म कर कर रखा हुआ था। तो मैंने यहाँ पे वो गर्म किया हुआ पानी था, दो कप पानी था, वो मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से मिलाया, उसमें डाला और अब मैंने धीरे धीरे कंटिन्यूसली इसको चलाते रहेंगे। इसको मैंने चलाया, चलाते रहने से क्या होगा, हमारे जो हलवे में गांठें हैं वो नहीं होंगे, लम्स नहीं रहेंगे। तो हमें चलाते रहने से हमारा जो हलवा दानेदार बना। इसके बाद मैंने क्या किया, यहाँ पे एक कप के आसपास मैंने यहाँ पे शुगर ऐड करी और मैंने दूध में थोड़ी सी केसर भिगो के रखी थी, तो मैंने वो हमारा जो saffron milk था वो भी मैंने यहाँ पे डाला और एकदम अच्छे से मिला लिया। और अब हमारा जो शुगर है और केसर वगैरह है एकदम अच्छे से मिक्स हो जाएगी। यहाँ पे देखो कंटिन्यूसली चलाते रह, रहेंगे। मैं यहाँ पे कंटिन्यूसली चलाती रही और यहाँ पे हमारा हलवा देखो एकदम अच्छे से कितना अच्छा हुआ है और घी भी छोड़ रहा है पैन से और बिल्कुल भी नहीं चिपका। यहाँ पे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा घी और ऐड कर लेंगे क्योंकि ये जो घी होता है ना, ये एक तो हलवे में बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू देगा और दूसरा हलवे में हमारे हलवे को बहुत अच्छी शाइन भी देगा, जिससे हमारा हलवा और भी टेस्ट बने, टेस्टी बनेगा। यहाँ पे अब हमने जो हमने पहले ड्राई फ्रूट रोस्ट करे थे, वो मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट ऐड कर दिए हैं और एकदम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। ड्राई फ्रूट ऐड कर दिए मैंने यहाँ पे। इसके बाद मैं यहाँ क्या करूँगी, एक इलायची मैंने कूट के रखी थी तो मैं यहाँ पे इलायची डाल दूँगी। आप चाहे तो पहले भी इलायची पाउडर डाल सकते हो, मैंने थोड़ी खुशबू के लिए इस स्टेज पे डाली है। ये देखिए गाइस, हमारा जो हलवा है एकदम खाने के लिए रेडी हो चुका है। इतना tasty और एकदम दानेदार हलवा, एकदम मुंह में घुल जाने वाला हलवा कि आप खाते ही रह जाएंगे। आप जिसको भी खिलाएंगे वो खाते ही रह जाएगा। इतना tasty हलवा बना है। आप भी ज़रूर बनाओ गाइस, और जो कैसा बना है वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।